देखिए, इस वीडियो में Spellingtest से संबंधित कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बात किया जाएगा जो कि आपको एग्ज़ाम में इस प्रश्न को सही करने में काफ़ी सहायता देगी, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि Spellingtest से एक आध नंबर का क्वेश्चन पूछता ही पूछता है हर शिफ्ट में, ठीक है। तो इसमें ऐसे वर्ड दिए गए हैं जो कि लगातार रिपीट होते हैं, कई बार पूछे जा चुके हैं, और कुछ ऐसे भी एक्सेप्टेड क्वेश्चंस हैं, वर्ड्स हैं जो कि पूछे जाने की संभावना है। और साथ ही साथ कुछ हम ऐसे फैक्ट्स के बारे में आपसे बताएँगे जिससे जानकर आप आसानी से किसी भी वर्ड का स्पेलिंग लिख पाएँगे, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, और यदि ये मतलब मेरा प्रयास और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। बात करेंगे यहाँ पे पहले ऐसे वर्ड की जो कि है अकामाडेट, ठीक है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ऐसे वर्ड ज़रूर पूछे जाते हैं जिसमें कि डबल स्पेलिंग होती है। डबल स्पेलिंग का मतलब कि जैसे डबल सी हो गया, डबल एम हो गया, क्योंकि ये कंफ्यूज करते हैं। क्या होता है कि कभी-कभी सिंगल एम दे देता है, कभी, अ, डबल एम, ठीक है। तो और इस प्रकार के ज़रूर क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में। तो अकामाडेट का मतलब होता है समायोजित करना, ठीक है। इसको आप लिख लेंगे और क्या करेंगे, पहले तो नोटबुक में लिखेंगे, उसके बाद जब भी आपको टाइम मिलेगा तो उसको आप रफ पे इस स्पेलिंग को लिखते रहेंगे। Spellingtest सही करने का सबसे बढ़िया तरीका यह है कि किसी भी स्पेलिंग को एक से अधिक बार लिखना और उसको बोल के लिखना, ठीक है। और बड़ा स्पेलिंग यदि है तो तोड़ तोड़ के, जैसे मान लीजिए कि लास्ट में यहाँ पे क्या जुड़ा, डेट जुड़ा, तो डेट की स्पेलिंग तो आपको याद है और अकामा की स्पेलिंग आपको करना है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ओ की प्रोनाउंसिएशन ओ नहीं होती है, बल्कि इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या होती है, आ होती है, यानी कि अकामाडेशन, इस प्रकार से, ठीक है। सही पढ़ेंगे तो सही लिखेंगे, गलत पढ़ेंगे तो गलत लिखेंगे। प्रोनाउंसिएशन सही करने के कई सारे फायदे हम आपको पहले भी बता चुके हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड जो है कि ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये है रेजुवनेशन। रेजुवनेशन का मतलब होता है कायाकल्प। कायाकल्प यानी कि फिर पुनर्जागरण भी इसको कह सकते हैं, ठीक है। स्पेलिंग जैसे कि R E J U V E N A T I O N. अब इसमें देखिए तोड़ के याद करने का फायदा क्या होता है, जैसा कि आपको पता है कि नेशन की स्पेलिंग क्या होती है, N A T I O N, nation पता है, उसमें जोड़ना है R E J U V E, ठीक है। तो सिर्फ आपको इतना ही सीखना है, तो तोड़ के याद करने का ये फायदा हो गया, दोनों को जोड़ दिए तो रेजुवनेशन हो गया, जिसका मतलब कायाकल्प, ठीक है। इसको एक से अधिक बार जब लिखेंगे ना यार, तो थोड़ा सा मेहनत तो करना होगा, पेन उठाएँगे, रफ उठाएँगे, जब इसको लिखेंगे तो याद हो जाएगा। जितनी भी मेरी ये सीरीज चल रही है, ठीक ना, Spellingtest की, तो उतनी मतलब क्या करना है कि हमको लग रहा है कि पाँच छः सीरीज चल रही है अब तक, ठीक है, तो उसको एक एक वीडियो को उठाएंगे आप ना, तो उसमें कम से कम 10 से लेके 12 या कि फिर 13 वर्ड दिए होते हैं, तो उन 13 वर्डों को क्या करना है कि पूरा एक पेज, रफ का एक पेज पूरा भर देना है, यानी कि 13 वर्ड में पूरा एक पेज भर जाना चाहिए, अब जितनी बार वो लिखा जा सके, ठीक है। तो इस प्रकार से थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे my dear student तो आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, बहुत ही ये भी इंपॉर्टेंट है, डिसेंट्री। डिसेंट्री का मतलब होता है पेचिस, पेचिस यानी जिसको आंव भी बोलते हैं, ठीक है। तो D Y S E N T E R Y, dysentery, ये बहुत आसान है, जो छोटी छोटे वर्ड से आसान है उसको सिंपली आप याद कर लीजिएगा, कोई टेंशन की बात ही नहीं रह पाएगी। नेक्स्ट वर्ड देखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीविलेज। प्रीविलेज का मतलब क्या होता है? प्रीविलेज का मतलब बहुत ही आसानी के तरीके से आप जान सकते हैं कि इसका मतलब जो है कि विशेष अधिकार, ठीक है। प्रीविलेज का मतलब क्या होता है? विशेष अधिकार। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं, हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस का मतलब होता है दरियाई घोड़ा, ये तो आपको पता ही होगा, लेकिन इसकी स्पेलिंग पूछी जा चुकी है, याद रखेंगे, क्योंकि कंफ्यूज इसलिए होता है, इसमें डबल पी फिर ओ फिर पी फिर ओ, ठीक ना, तो इसी के बीच में कंफ्यूजन होता है, यानी H I double P O, hippo P O T A M U S, यानी हिप्पोपोटामस, ठीक है, इसका मतलब होता है दरियाई घोड़ा। नेक्स्ट वर्ड जो है देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक ना, तो ये है विलफुल। विलफुल का मतलब होता है जिद्दी, जिद्दी या कि फिर जानबूझकर, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड जो है सैटेलाइट। देखिए सैटेलाइट में क्या है, S A T E double L I T E, इसमें क्या याद रखना है, डबल एल याद करना है। सैटेलाइट का मतलब क्या होता है, उपग्रह। नेक्स्ट वर्ड जो है देखिए आठवां नंबर का, यह है सुवनीय। सुवनीय देखिए आर इसमें साइलेंट होगा, ठीक है। सुवनीय का मतलब होता है यादगार, यादगार यानी कि फिर यानी कि मेमोरी, यानी कि निशानी। इससे मान लीजिए कि इसका साइनोनिम यदि पूछ दिया तो आप क्या बताएंगे, मोन्यूमेंट्स, यानी कि या कि फिर मेमोरी, ठीक है, या कि फिर मेमोरियल। मेमोरियल का मतलब भी होता है यादगार। आपने देखा होगा कि ज़्यादातर लिखा होता है मेमोरियल हॉस्पिटल, ठीक है, तो मेमोरियल का मतलब क्या होता है, यादगार। चलिए नाइन्थ नंबर में देखते हैं, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि एडलेसेंट, एडले, एडलेसेंट का मतलब होता है किशोर। किशोर का मतलब आपको पता है किशोरावस्था जो होती है वो वाला किशोर, एडलेसेंट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ग्रामा। ग्रामा की स्पेलिंग कई बार पूछी जा चुकी है, ठीक है, आपको काफ़ी इजी लगेगा, लेकिन बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं वो कंफ्यूज कहाँ करते हैं, डबल एम में कंफ्यूज करते हैं, उसके बाद जी आर ए होगा कि ई होगा, यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, फिर डबल एम के बाद ए होगा कि ई होता है, ठीक ना, ये दो जगह कंफ्यूजन होती है, तो आप इसको सिंपली याद कर लीजिएगा ग्रामर, ठीक है।
इसको ग्रामर नहीं पढ़ते, लास्ट वाला जो आर है वो साइलेंट रहेगा, क्योंकि लास्ट वाले आर के पहले वॉवेल साउंड है यानी ए है, ठीक है, तो ये साइलेंट रहेगा, इसको पढ़ेंगे ग्रामर, ठीक है। तो साथ ही साथ ये सारी छोटी-छोटी बातें भी आप सीखते चलिए जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर में देखते हैं, कह रहा है कि इमीडिएट, इमीडिएट का मतलब क्या है, यानी इमीडिएट का मतलब सिंपली आपको पता है कि अचानक, ठीक है। इमीडिएट का मतलब क्या होता है, सडन, यानी कि फिर अचानक। नेक्स्ट वर्ड जो बारह वाला है देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये कह रहा है कि इंटरमिटेंटली, इंटरमिटेंटली का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है रुक रुक कर। देखिए याद कैसे करेंगे, I N T E R सबको याद है, इंटर का स्पेलिंग सबको याद है। देखिए इंटरमीडिएट का मतलब होता है मध्यस्थ, ठीक है, और इंटरमिटेंटली यानी M I double T E N T L Y, इसका मतलब हो जाएगा रुक रुक कर। नेक्स्ट वर्ड यानी कि लास्ट वर्ड है कलीग। कलीग का मतलब होता है सहकर्मी। कलीग का मतलब क्या होता है, सहकर्मी, C O double L E A G U E, colleague. Colleague का मतलब होता है सहकर्मी। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है my dear student, जितने इसमें वर्ड है यानी कि तेरह वर्ड, इनको आप लिखेंगे एक से अधिक बार, ठीक है, तभी ये आपका हो जाएगा। जब इस पे ज़्यादा प्रैक्टिस कर देंगे तो ये खुद आपका हो जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक जरूर करिएगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर।